हेलो मेरे दोस्त, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। तो चलिए आप लोग का race of success group channel में स्वागत है। तो मैं आज बीपीएससी टीचर का जो एग्ज़ाम होने वाला है 24, 25 और 26 अगस्त को, तो उसके बेसिस पर जो भी प्रश्न पूछे जाने की पूरी संभावना है, तो हम उन प्रश्नों का जो है एक टेस्ट सीरीज करवा रहे हैं और उसमें मैथ एवं Reasoning में पूछे जाने वाले सारे प्रश्नों का हम एक एक अलग अलग टेस्ट सीरीज लेकर आ रहे हैं और आप लोगों के सामने जो है वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं। और दोनों के टेस्ट सीरीज में अलग अलग दिन उसके प्रश्नों को सॉल्यूशन करवा रहे हैं। तो आप लोग जो है इस बैच से जुड़िए और सॉल्यूशन कीजिए मेरे साथ और अपने और अपने सफलता को इस बार सुनिश्चित सुनिश्चित कीजिए और एक बार जो है इस और एक बार जो है इसमें जो है मन तन से भिड़ जाइए, जुड़ जाइए और समझने का और सीखने का प्रयास कीजिए। और इस बार जो है टीचर बनने का, एक सरकारी विद्यालय में शिक्षक बनने का अपने सपना को पूरा कीजिए। तो चलिए आइए हम आज के टेस्ट सीरीज, आज का जो है टेस्ट सीरीज मेरा Reasoning का है और Reasoning में ये दूसरा मेरा टेस्ट सीरीज है। हमने जो है एक टेस्ट सीरीज Reasoning का करवा दिए हैं और एक मैथ का, तो ये मेरा दूसरा Reasoning का टेस्ट सीरीज है। इसके बाद फिर अगले दिन हम मैथ का अगला नेक्स्ट यानी set-2 जो है मैथ का टेस्ट सीरीज लेकर आएंगे। उसमें जो है बहुत से बहुत सारे मैथ के प्रश्न होंगे जिस जो आपके बीपीएससी टीचर के परीक्षा में पूछे जाने की प्रबल संभावना होगा, जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए आइए अभी के लिए आप लोगों को गुड मॉर्निंग और सभी जो है जग जाइए और अपने लक्ष्य के प्राप्ति में लग जाइए और मन तन से जो है अपने परीक्षा की तैयारी में भिड़ भिड़ जाइए। तो हम आप लोगों के लिए एक बात कहना चाहेंगे, अक्सर कामयाब वही हुआ है जो रातों रातों के रातों के नींद को त्यागा है और दिन के चैन को त्यागा है। तो आप भी अपनी नींद को तोड़कर और कॉपी किताब कलम लेकर उठ जाइए और फ्रेश होकर बैठ जाइए और जो है हमारे साथ जुड़कर पढ़ने का प्रयास कीजिए और अपने लक्ष्य को प्राप्त कीजिए।
जो सोएगा वो अपने लक्ष्य को प्राप्ति के मार्ग को खो देगा और जो जागेगा वही अपने लक्ष्य को पाएगा। तो आइए जागिए, उठिए और अपने लक्ष्य की ओर एक सही मार्ग पर, एक सही मार्ग पर अपने लक्ष्य की खोज में, अपनी मंजिल की खोज में निकल जाइए, निकल चलिए और अपने लक्ष्य को प्राप्त कीजिए। तो चलिए हम अब ज़्यादा इन सब बातों में समय ना बर्बाद कर, करते हुए हम टेस्ट सीरीज पर आते हैं। तो चलिए आज का मेरा टेस्ट सीरीज का देखिए पहला क्वेश्चन है, कौन इसमें जो है रिलेशन से संबंधित है, जैसे कौन से संबंधित है रे, रेडियन, यानी कोण का जो है माप रेडियन में दिया जाता है। तो उसी तरह जो है दाब का माप क्या होता है, यानी दाब का जो है मात्रक क्या होता है, कोण का मात्रक जैसे रेडियन होता है तो उसी तरह दाब का मात्रक क्या होता है। तो इसमें देखिए कौन सा हो जाएगा, टेस्ला, वाट, पास्कल, न्यूटन। तो इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा पास्कल, यानी दाब का ऐसा ही मात्रक पास्कल होता है। उसके बाद उसी तरह देखिए अब क्वेश्चन नंबर दो में है विषम युग्म को चुनिए, यानी इन दोनों में जो भिन्न है, यानी इन चारों में जो भिन्न है मैच नहीं कर रहा है उस युग्म को चुनिए। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जो है पहले वाला जो संख्या है, पहले वाला जो संख्या है उसका वर्ग जो है अगले संख्या में दिया गया है। तो यानी दस का वर्ग सौ, ये बिल्कुल सही है। बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है। तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर होना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर जो है एक सौ उनहत्तर होना चाहिए तेरह का वर्ग, लेकिन दे दिया है एक सौ इकहत्तर। और देखिए यहाँ पर पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस, बिल्कुल सही है, यानी यही मेरा जो है एक भिन्न है, अलग है, यानी ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, अगला में है, अगला में ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर देखिए चार है और चार को बढ़ाया तो यहाँ पर सात, तीन बढ़ाया, तीन प्लस किया तो यहाँ सात हुआ, फिर सात में तीन प्लस किया तो यहाँ पर दस हुआ, फिर दस में अगर जो तीन प्लस करेंगे हम तो यानी यहाँ जो है तेरह होना चाहिए। और उसके बाद डी, डी में देखिए, डी में उसी तरह जिस तरह से संख्या में जो है तीन तीन जोड़ा गया उसी तरह जो है लेटर में भी तीन तीन जोड़ा गया, यानी डी जो है चौथा स्थान पर होता है तो उसमें जो है तीन जोड़कर सात किया गया है। फिर जी में सात जोड़ के जे किया गया, यानी तीन जोड़ा गया, तो जे में हम तीन जोड़ेंगे तो जे का स्थान दस होता है, दस में तीन जोड़ेंगे तो ये यम।
यानी जो यहाँ पर जोड़ के आएगा संख्या उसी का जो है लेटर का जो है स्थान का नाम लिखना है। तो तेरह स्थान पर लेटर, इंग्लिश लेटर में क्या आता है? तो यम आता है, तो यहाँ यम लिखेंगे। और उसके बाद अगला देखिए, फिर अगला भी उसी तरह तीन में तीन जोड़ा है तो छः हो गया, फिर छः में तीन जोड़ा है तो नौ हो गया, तो नौ में फिर तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? बारह हो जाएगा। तो यहाँ पर बारह लिखेंगे। फिर उसी तरह तीन है तो यहाँ सी लिखा, यानी जो संख्या है उसी का जो है लेटर में, अंग्रेजी के लेटर में जो स्थान होता है उसको लिखा जाता है। तो यहाँ पर हम बारह लिखें तो बारह नंबर में जो है किसका स्थान होता है? तो बारह में अंग्रेजी अक्षर के जो है यल का स्थान होता है, यानी यहाँ पर यल हो जाएगा। तो यानी तेरह यम और बारह यल, तेरह यम और बारह यल देखिए किसमें है आंसर, तो तेरह यम और बारह यल देखिए इस option number C, option number C में जो है ये आंसर है ये तेरह यम और बारह यल। तो इस तरह से धड़ाधड़ प्रश्नों को जो है सॉल्यूशन करते जाइए और इसी तरह बिल्कुल यही जोश जुनून लेकर हमको एग्ज़ाम हॉल में भी उतरना है और अपने जंग को फतह करना है, विजय प्राप्त करना है और इस बार सरकारी शिक्षक बन के दिखाना है, एक टीचर के रूप में पूरे समाज और अपने परिवार को बन के दिखाना है कि नहीं, हम में भी कुछ है, हम कोई ऐसे ही साधारण स्टूडेंट नहीं है, हम भी मेहनत करते हैं और मेहनत का परिणाम मेरा सामने। उसके बाद अगले प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न है चार नंबर, विषम शब्द को चुनिए। तो इन सबों में जो है विषम कौन है, अलग कौन है, उसको चुनिए। तो ए में है कुर्सी, बी में है मेज, सी में है दरवाज़ा, डी में है लकड़ी। तो इसमें देखिए ध्यान दीजिए, इसमें थोड़ा ध्यान देने वाली बात है कि सभी कुर्सी देखिए, तो कुर्सी जो है क्या चीज़ से बना है? लकड़ी से बना। मेज, मेज क्या चीज़ से बनता है? लकड़ी से बनता है। दरवाज़ा क्या चीज़ से बनता है? लकड़ी से बनता है। और डी यहाँ पर लकड़ी दिया गया है, ये जो कुछ परिवर्तित रूप नहीं है, सिर्फ ओनली वन मतलब लकड़ी को ही दे दिया है। तो ये, ये तीनों जो है लकड़ी से बनाए जाने वाले सामान है और वो जो है लकड़ी है, तो वही जो है अलग है, बाकी तीनों जो है सेम है। तो यानी ऑप्शन डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद उनचालीस वाला देख, और पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए।
क्वेश्चन नंबर पाँच में है क्या, उनचालीस विद्यार्थियों में सुरेश का रैंक अशोक से सात रैंक आगे है। यदि अंत से अशोक का रैंक सत्रहवा हो तो शुरू से सुरेश का रैंक क्या होगा? तो ये जो है थोड़ा रैंकिंग वाला क्वेश्चन है और ज़्यादा भारी तो है नहीं, बहुत ही आसान है। तो ये बोल रहा है कि एक रैंक, एक लाइन में कॉलम में जो है उनचालीस विद्यार्थियों में सुरेश का रैंक अशोक से सातवां है। यानी यहाँ पर हम इस तरह से कोई लाइन खींचते हैं और इसमें जो है टोटल उनचालीस विद्यार्थी है। तो यहाँ पर बोल रहा है सुरेश का रैंक अशोक से सातवां है। तो हम मान लिए कि अशोक अशोक का रैंक यहाँ पर है, अशोक का रैंक यहाँ पर है, सुरेश का रैंक अशोक के रैंक से सातवां रैंक आगे, सात रैंक आगे, यानी इससे सात आगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इससे सात आगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी इससे जो है सात आगे, यानी यहाँ पर है सुरेश का स्थान, यहाँ पर है सुरेश का स्थान, यहाँ पर है। उसके बाद बोल रहा है यदि अंत से अशोक का रैंक सत्रहवा हो, तो बोल रहा है कि अगर जो अंत से जो है अशोक का रैंक सत्रहवा हो, यानी अंत यहाँ से अगर जो लेते हैं तो यहाँ से इसका अशोक का रैंक जो है सत्रहवा है। अगर जो यहाँ से इसका रैंक सत्रहवा है तो अशोक के नीचे जो है कितना आदमी है? अशोक जो है सत्रहवा स्थान पर है, तो यानी अशोक के नीचे जो है टोटल सोलह आदमी है, यानी इसके नीचे जो है सोलह आदमी जो है खड़ा हुआ है, खड़ा है। उसके बाद पूछ रहा है तो शुरू से सुरेश का रैंक क्या होगा? तो बोल रहा है कि शुरू से सुरेश का रैंक क्या होगा? तो शुरू से सुरेश का रैंक क्या होगा? तो सत्रह पर ये है और इसका जो है सात आगे सुरेश है, तो जो है अशोक से जो है सुरे, सुरेश का रैंक निकालना होगा, तो यानी सत्रह तक तो अशोक तक ही हो जाता है और सुरेश का रैंक निकालना है, तो यह जो है इससे सात आगे है। तो सुरेश का सुरेश का रैंक बराबर, सुरेश का रैंक बराबर हो जाएगा सत्रह जोड़ सात यानी चौबीस, यानी चौबीसवां रैंक होगा सुरेश का, यानी सुरेश जो है चौबीस रैंक पर होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी।
उसके बाद फिर अगले प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न जो है रिलेशन से संबंधित है। एक पुरुष की ओर से संकेत करते हुए एक लड़के ने कहा, वह मेरी बहन के दादा का एकमात्र संतान है। वह पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर देखिए, रिलेशन से संबंधित ये प्रश्न है। तो देखिए यहाँ पर जो भी पुरुष होता है उसको हम प्लस से डिनोट करते हैं। जो भी पुरुष होता है उसको प्लस से डिनोट करते हैं और पुरुष प्लस से डिनोट करते हैं और महिला जो होता है उसको माइनस से डिनोट करते हैं। महिला को माइनस से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए एक लड़के ने कहा कि वह मेरी बहन के दादा का एकमात्र संतान है। एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए एक लड़के ने कहा, तो एक लड़के ने कहा यानी वह बताने वाला लड़का जो है क्या है, पुरुष है। बताने वाला जो है लड़का है, पुरुष है, तो यानी जो है प्लस। उसके बाद एक लड़के ने कहा वह मेरी बहन के, यानी इसका बहन, तो इसका बहन जो है यहाँ पर यानी माइनस हो रहा है। उसके बाद इसके बहन का, बहन के दादा का, तो बहन के दादा, तो इसका जो है एक एक जो है दो पीढ़ी जो है ऊपर, तो यानी ऊपर का खानदान तो जो है ऊपर में लिखेंगे प्लस। दादा का एकमात्र संतान है, तो इसके दादा का एकमात्र संतान है, तो इससे जो है एक पीढ़ी नीचे है। अब इससे एक पीढ़ी जो है नीचे लिखना है, यहाँ पर माइनस प्लस ही लिखना है क्योंकि एकमात्र संतान है, वह पुरुष लड़के से हाँ यहाँ पर पहले बता दिया कि एक पुरुष की ओर इशारा संकेत करते हुए, यानी जो बता रहा है उसके बारे में वो पुरुष है, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, यानी प्लस है उसके बारे में बता रहा है। एकमात्र संतान है, वह पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है? तो वह जो है पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है, वह पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है, यानी जो है ये लड़का है, ये जो लड़का इशारा कर रहा है और ये पुरुष से जो है इसका संबंध क्या है। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, इसके बहन, तो इसका बहन, तो इसका बहन, तो इसका बहन का फिर दादा, तो इनका भी जो है दादा हो गया, तो इनके दादा के संतान, तो इनके दादा के संतान जो है एकमात्र संतान बोल रहा है, और तो एकमात्र संतान बोल रहा है तो इनका ही पापा होगा, क्योंकि एक से अधिक संतान बोलता तो इनका चाचा भी हो सकता था, लेकिन अगर जो एक ही संतान बोल रहा है तो इनका यानी जो पुरुष के बारे में इशारा करके बता रहे हैं वो पापा हैं, इनके पिता हैं। तो क्या पूछ रहा है, लड़के से किस प्रकार संबंधित है, वह पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है। तो वह जो है पुरुष के बारे में पूछ रहा है कि वह जो है पुरुष लड़के से किस प्रकार संबंधित है, तो मतलब इसका सही उत्तर हो जाएगा पिता, यानी ये जो है क्या है, पिता है, पिता, इनका रिलेशन लड़का से पिता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पिता। उसके बाद फिर अगला प्रश्न देखिए, तो चलिए फिर अगला प्रश्न देखिए सात नंबर, एक विशिष्ट कोड भाषा में लाइट को जो है M J H I U लिखा जाता है, इसी कोड भाषा में फ्रेम को क्या लिखा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या जो है परिवर्तन हो रहा है, M J H I U, इसको लिखा जा रहा है light, L I G H T, इसको लाइट लिखा लिखा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए यम है तो यहाँ फिर यल कर दिया, यानी एक जो है माइनस कर दिया, यानी यम में जो है माइनस वन कर दिया। उसके बाद जे है तो जे में भी उसी तरह जे के जगह आई लिखा है तो इसमें भी एक माइनस किया गया। एच के जगह जी लिखा है, इसमें भी एक माइनस, इसमें भी एक माइनस किया गया और इसमें भी जो है एक माइनस किया गया, यानी अगली संख्या लिखने के लिए एक जो है घटा के लिखा गया है। तो उसी तरह फ्रेम का क्या हो जाएगा, फ्रेम का क्या हो जाएगा, तो इसका इसका देखिए इसमें हम एफ में एक माइनस करेंगे तो ई हो जाएगा और ए में एक माइनस करेंगे जेड हो जाएगा और इसके पहले आर है तो आर में एक माइनस करेंगे तो क्यू हो जाएगा, ए में एक माइनस करेंगे जेड हो जाएगा, एम में एक माइनस करेंगे एल हो जाएगा और ई में एक माइनस करेंगे डी हो जाएगा। तो यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा E Q Z L D. तो E Q Z L D यानी इसका ऑप्शन जो है सी बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, फैक्ट्री से संबंधित शब्द को चुनिए, यानी फैक्ट्री से जो है कौन सा शब्द जो है संबंधित है। तो यहाँ पर विद्युत है, कामगार है, चिमनी है, फाइल है। तो यहाँ पर जो सभी जो है फैक्ट्री से संबंधित है, क्योंकि विद्युत भी जो है फैक्ट्री में होता ही है, कामगार भी होता है, सी चिमनी भी होता है, डी फाइल भी होता है कंपनी में। सारे जो है मजदूर का जो है फाइल मेंटेन करने के लिए जो है फाइल रखा जाता है। तो यहाँ पर लेकिन पूछने का मेन मकसद है कि यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो है महत्वपूर्ण क्या है फैक्ट्री के लिए। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पर जो है कामगार हो जाता है, उसमें जो काम करता है, क्योंकि बिना काम करने वाले, बिना मजदूर के बिना एक दिन भी कंपनी नहीं चल सकता। और ये सब अगर जो एक दिन नहीं भी रहे तो ये सब को जो है किसी तरह मैनेज कर लिया जाता है। यानी विद्युत नहीं है तो वो जो है डीसी करंट से चला लेगा, चिमनी नहीं है तो उसका जो है कोई उपाय उपाय हो जाएगा, डी फाइल नहीं है तो उसको जो ऑनलाइन से माध्यम से कुछ कर सकता है। लेकिन अगर जो कामगार नहीं होता है तो फैक्ट्री जो है बंद हो जाएगा, नहीं चल सकता है। तो इसमें जो है इम्पोर्टेंट फैक्ट्री से सबसे ज़्यादा संबंधित कामगार है, कामगार सही होगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, एक आदमी दक्षिण की ओर मुंह किए खड़ा है, वह घड़ी की चाल के विपरीत दिशा में 135 डिग्री के कोण पर मुड़ता है और फिर घड़ी की चाल की दिशा में 180 डिग्री कोण पर मुड़ता है। बताएं अब वह किस दिशा में है।
किस दिशा में मुंह खड़ा किए हुए। तो ये जो है डायरेक्शन का क्वेश्चन है और एंगल बेसिस पर है। देखिए इस तरह के प्रश्नों को हम कैसे बनाएंगे। तो जैसे जैसे इसमें बोलते जा रहा है वैसे वैसे आप करते जाइए, ये बन जाएगा। एक आदमी दक्षिण की ओर मुंह किए हुए खड़ा है, तो एक आदमी जो है वह जो है दक्षिण की ओर मुंह किए खड़ा है। दक्षिण हम लोग का कहाँ होता है? दक्षिण हम लोग का कॉपी पर जो बनाते हैं तो उसमें जो है नॉर्थ यानी उत्तर जो है ऊपर होता है और दक्षिण नीचे होता है, दक्षिण नीचे होता है और इधर होता है पूरब और इधर बायां साइड होता है पश्चिम, बायां साइड होता है पश्चिम। तो यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है कि वह घड़ी की चाल के विपरीत दिशा में 135 डिग्री के कोण पर मुड़ता है। वह आदमी जो है पहले दक्षिण की ओर खड़ा है, यानी यहाँ पर खड़ा है तो उसका मुंह जो है दक्षिण की ओर है, नीचे की ओर है। वह घड़ी की चाल के विपरीत दिशा में 135 डिग्री का कोण मुड़ता है। तो यह जो घड़ी की चाल कैसा होता है, घड़ी का दिशा इस तरह से होता है, इस तरह से घूमता है उसका कांटा। लेकिन यह जो बोला है घड़ी के विपरीत दिशा में, यानी इस तरह से उल्टा घूमता है, तो 135 डिग्री के कोण पर मुड़ता है। तो यहाँ पर है, तो यहाँ पर अगर जो इस ओर खड़ा है, ये जो है दक्षिण की ओर खड़ा है, तो इनको जो है इधर मुड़ने के लिए जो 90 डिग्री पहले घूमेंगे, यहाँ पर पूरब में आएंगे, उसके बाद फिर 135 डिग्री घूमना, तो 45 डिग्री और घूमना पड़ेगा, यानी इस दिशा में आएगा, यानी इस दिशा में आएगा, इस दिशा में आएगा, तब जो है 135 डिग्री होगा इसका, यानी इस दिशा में आएगा, इस दिशा में है, दक्षिण की ओर है, और इसको 135 डिग्री जब घुमाते हैं तो इस तरह से यहाँ आएगा, तब जो है 135 डिग्री घूमेगा। उसके बाद बोल रहा है और फिर घड़ी की चाल की दिशा में, उसके बाद फिर घड़ी की चाल की दिशा में 180 डिग्री कोण पर मुड़ता है। फिर उतना डिग्री जो है विपरीत दिशा में मुड़ने के बाद फिर घड़ी की चाल के दिशा में जो है 180 डिग्री मुड़ता है। तो 135 तो यही हो गया, फिर दक्षिण में आने के लिए 135 मुड़ना पड़ेगा, और उसके बाद फिर 45 और, यानी 45 फिर और मुड़ता है, तब जो है 180 डिग्री होगा। यानी 180 डिग्री घूमना है तो इसको जो है सीध जहाँ पर है उसके सीध में ही आना पड़ेगा, यानी उसके सीधे ही आना पड़ेगा, यानी यहाँ जो है आ जाएगा। इस तरह से इस दिशा में ये आ जाएगा। तो अब तो पूछ रहा है कि अब बताएं कि अब किस दिशा में है, किस दिशा में मुँह खड़ा किए हुए हैं। तो ये जो है इस दिशा में आ गए हैं, यहाँ पर आ गए।
तो ये जो है कौन सा दिशा हो गया? तो यहाँ इसके नीचे दक्षिण है, इसके नीचे दक्षिण है और इधर पश्चिम है, इधर पश्चिम दिशा है, दक्षिण पश्चिम के बीच है। तो ये दक्षिण पश्चिम के दिश बीच जो है दक्षिण पश्चिम दिशा में है, तो यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी। तो यहाँ पर देखिए इसको और एक शॉर्ट नियम से बना सकते हैं कि म, कि अगर जो दोनों एक ही दिशा में उतना एंगल से मुड़ेगा तो उसको जो है जोड़ देना है, लेकिन जब पहले जो है घड़ी की दिशा में मुड़ रहा है या और उसके बाद फिर विपरीत दिशा में, या फिर पहले विपरीत दिशा में मुड़ रहा है उसके बाद फिर घड़ी की दिशा में, यानी दोनों जब अलग अलग दिशाएँ होंगे तो उसमें जो है माइनस हो जाएगा और एक ही दिशा रहेगा तो उसमें प्लस हो जाएगा। तो इसमें देखिए 135 डिग्री पहले घड़ी की विपरीत दिशा में मुड़ता है और 180 डिग्री जो है घड़ी की दिशा में मुड़ता है। तो ये जो है दोनों अलग अलग डायरेक्शन है, तो इसमें जो है नियत कितना जो है घूमेगा, कितना डिग्री जो है घूमेगा, उसका जो है मान निकालने के लिए बड़का में छोटका घटा देंगे, यानी 180 डिग्री में 135 डिग्री घटा देंगे तो यहाँ पर 45 डिग्री आ जाएगा। 45 डिग्री, तो 45 डिग्री किधर मुड़ेगा, तो जो सबसे बड़का रहेगा उसी के तरफ मुड़ेगा। तो 180 डिग्री जो है बड़ा है और यह जो है घड़ी की दिशा में मुड़ता है, तो यानी जो है 45 डिग्री जो है घटा के निकल के आएगा, यह भी इतना जो है घड़ी की दिशा में मुड़ना पड़ेगा, यानी घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में मुड़ना पड़ेगा इतना। तो हम फिर यहाँ पर बोला गया था कि हम जो है दक्षिण की ओर मुख किए हुए खड़ा है और यहाँ पर 45 डिग्री हमको घड़ी की दिशा में मुड़ना है, तो यहाँ पर दक्षिण में है और 45 डिग्री मुड़ेंगे तो इधर आएंगे, यानी जो है यहाँ दक्षिण और इधर, इधर दक्षिण हो गया और इधर जो है पश्चिम हो गया। तो यानी दक्षिण और पश्चिम के हम बीच वाले एरिया में आ जाएंगे, तो यानी मेरा जो है सही उत्तर दक्षिण पश्चिम हो जाएगा। तो इस तरह से शॉर्ट में भी बना सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए 10 नंबर, इन इन सभी चित्रों को देखिए। ये जो है पहला चित्र जो है ए, एरो है, तो यह जो इस कोण में है। उसके बाद फिर ये जो 45 डिग्री जो है घड़ी की दिशा में मुड़ के इधर आ गया, और एक ज, और एक जो है तीर को भी बढ़ाया गया है यहाँ पर, यहाँ पर जो है पहले एक तीर था, अब जो है दो हो गया है। और उसके बाद फिर यहाँ देखिए इस फिगर में देखिए, इसमें भी पहले दो था, अब तीन तीर हो गया, इसको भी 45 डिग्री जो है घड़ी की दिशा में मोड़ा गया है। फिर यहाँ पर जो है चार तीर हो गया है, इसको भी घड़ी की दिशा में मोड़ा गया है। तो अगला अब फिगर क्या होगा, यानी अगला चित्र क्या होगा? तो अगला चित्र मेरा जो है क्या हो जाएगा? अगला चित्र जो है इस कोना में आएगा, यानी 45 डिग्री मुड़ेगा तो इस कोना में आएगा और एक तीर की भी संख्या बढ़ जाएगा। तो इसका देखिए सही उत्तर कौन हो जाएगा, ये जो है नहीं होगा, इसमें तो तीर की भी संख्या कम है, इसमें भी नहीं होगा क्योंकि हमको पाँच तीर तीर वाला चाहिए, और ये भी नहीं होगा क्योंकि हमको जो है पैंतालीस यहाँ पर है तो पैंतालीस डिग्री घूमना है, यानी इस कोना में आना है, और ये जो है यहाँ पर चला गया है तो ये जो है नब्बे डिग्री घूम गया है, ये भी सही नहीं है। तो ये देखिए ये सही, इसमें पाँच एरो भी है और यह जो पैंतालीस डिग्री घुमा है, तो बिल्कुल मेरा ऑप्शन डी सही है। तो इस तरह से हमने दस प्रश्नों को किए और आगे बाकी के प्रश्नों को देखते हैं। तो चलिए आइए हम अब आगे के, आगे के प्रश्नों को देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न है, सही आरेख को चुनिए, यानी जो है वेन डायग्राम से संबंधित ये प्रश्न है। वेन डायग्राम से जो है प्रश्न दिया गया है। तो इसमें जो है हम पूछ, हम जो है खोजेंगे कि जो है इसका जो है रिलेशन जो है किस फिगर से मैच करता है। तो चलिए आइए हम देखते हैं। कलम है, पेंसिल है, बोतल है। एक कलम है, पेंसिल है, बोतल थे, बोतल है। तो इसका रिलेशन जो है किससे मैच करता है? तो ये जो है कलम कभी पेंसिल नहीं हो सकता और पेंसिल कभी बोतल नहीं हो सकता, यानी ये तीनों जो है ना ही कलम कभी बोतल हो सकता है, यानी ये जो तीनों है भिन्न भिन्न है, तीनों अलग है, तीनों में कुछ जो है समानता नहीं है। तो यह जो है ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा बिल्कुल, यानी ती, तीनों जो है अलग अलग हो जाएगा, तीनों में से जो है किसी में कोई संबंध नहीं है। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्लस है साइन को जो है रिप्लेस करना है, साइन को रिप्लेस करके जो इस प्रश्न को बनाना है। यदि प्लस का अर्थ भाग हो, भाग का अर्थ घटाव हो और घटाव का अर्थ गुना हो, और गुना का अर्थ जोड़ है, तो मान ज्ञात कीजिए। तो जो है इन सारे जो है चिन्ह को बदलिए और उसके बाद जो है इसका जो है मान क्या होता है उसको, उसके मान को ज्ञात कीजिए। तो जैसे देखिए यहाँ पर हम पहले लिखेंगे अस्सी, अस्सी यहाँ पर प्लस है, तो प्लस के जगह क्या बोल रहा है कि प्लस का अर्थ जो है भाग है, तो यहाँ पर हम भाग लिखेंगे अस्सी भाग पाँच। उसके बाद देखिए यहाँ पर घटाव है, तो घटाव का अर्थ क्या है, घटाव का अर्थ जो है गुना है, तो यहाँ पर हम गुना लिखेंगे, गुना बारह। फिर उसके बाद गुना है, यहाँ पर देखिए पहले जोड़ है तो जोड़ का अर्थ भाग है, तो भाग लिखें, उसके बाद फिर भाग है, यहाँ पर बीस है, बीस है, उसके बाद फिर भाग है, तो भाग का अर्थ क्या होता है, भाग का अर्थ घटाव है, तो यहाँ पर हम फिर घटाव पाँच लिखेंगे। उसके बाद फिर घटाव है, तो घटाव का अर्थ क्या होता है, घटाव का अर्थ गुना है, यानी यहाँ जो है गुना होगा, घटाव का अर्थ गुना है, तो यहाँ घटाव के पास गुना लिखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर गुना है, तो गुना का अर्थ क्या होता है, गुना का अर्थ होता है जोड़, तो यहाँ पर हम जोड़ लिखेंगे, जोड़ 92। तो अब हम इसको जो है हल करेंगे, तो ये जो है भाग पहले होगा, तो बीस चौक अस्सी यानी चार घटाव, और उसके बाद भाग के बाद जो है गुना होगा, तो पाँच गुना बारह यानी साठ। उसके बाद यहाँ पर प्लस बिरानवे है, प्लस बिरानवे लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए आगे में जो है प्लस है और पीछे में जो है बिरानवे प्लस है और माइनस साठ है, तो प्लस प्लस वैल्यू जुट जाएगा, तो बिरानवे और चार छियानवे, तो छियानवे में फिर साठ को माइनस कर देंगे, तो छियानवे घटाव साठ यानी छत्तीस, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी छत्तीस। उसके बाद चलिए हम आगे के प्रश्नों को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं। तो ये जो आकृति दी गई है इसमें बोला है कि त्रिभुज की संख्या कितना है, यानी कितना त्रिभुज इसमें है। तो चलिए आइए हम गिनते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहला ये हो गया, एक त्रिभुज ये है, उसके बाद इसके अंदर एक जो है छोटा त्रिभुज है ये है, यानी दो त्रिभुज हो गया। और बिल्कुल सेम टू सेम प्रश्न है, बिल्कुल सेम टू सेम आकृति जिस तरह ऊपर है उसी तरह नीचे है, तो उसी तरह नीचे फिर ये जो है तीसरा त्रिभुज हो गया, ये तीसरा त्रिभुज हो गया, और ये जो बीच नीचे का बन रहा है। तो ये जो हमारा चौथा त्रिभुज हो गया, यानी एक, दो और तीन, चार, यानी टोटल जो है इसमें चार ट्रायंगल बन रहा है। तो यानी जो है इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी इसमें जो है चार त्रिभुज, चार ट्रायंगल है, यानी इसमें त्रिभुजों की संख्या जो है चार है। और आप लोग जो है, आप लोग भी जो थोड़ा गौर से देख लीजिए कि इसमें चार ही है या फिर कुछ कुछ इससे ज़्यादा है। इससे जो है कोई ट्रायंगल नहीं बन रहा है। तो इसका सही उत्तर जो है चार ही हो जाएगा, केवल जो है इसमें चार ही त्रिभुज है, तो इसका सही उत्तर ए हो जाएगा, चार। उसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, कौन एक समरूप आकृति है, यानी इस आकृति से जो है कौन सा आकृति जो है ज़्यादा मेल खाता है, ज़्यादा जो है संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए बिल्कुल नहीं मैच करता, इसका आकृति अलग है, ये भी नहीं होगा। और बी इसका भी जो है मैच नहीं करता, ये तो और उल्टा है, ये भी नहीं होगा। उसके बाद सी का देखिए, सी का जो है यहाँ पर देखिए ये दोनों रेखाओं के बीच जो है कम स्पेस है और यहाँ पर जो है ज़्यादा स्पेस है, तो ये ऑप्शन सी भी नहीं होगा। ऑप्शन डी, ऑप्शन डी जो देखिए ये मतलब कॉलम के जैसा है और ये जो है रो में दिया है, लेकिन आकृति जो है बिल्कुल सेम है, यानी सेम टू सेम है, तो यानी ऑप्शन मेरा डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी जो है प्रश्न आकृति ऑप्शन डी से जो है मेल खाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह जो कोडिंग डिकोडिंग से प्रश्न है, तो यहाँ पर देखिए एन के जगह सत्रह लिखा गया और ओ के जगह ओ के जगह यल लिखा गया और टी के जगह डब्लू लिखा गया है, पी और ई के जगह बी लिखा गया। तो देखिए यहाँ पर क्या परिवर्तन हो रहा है, नोट, नोट के जगह लिखा गया क्यू एल डब्लू बी, यानी यहाँ पर देखिए इसका चौदह है तो यहाँ सत्रह हो गया, यानी प्लस तीन इसमें हुआ है। और उसी तरह ओ में बारह हुआ है, यानी इसमें माइनस तीन हुआ है, इसमें प्लस तीन किया गया, इसमें माइनस तीन किया गया। फिर उसके बाद देखिए अगला, इसमें जो है बीस है, यहाँ तेईस हो गया, तो इसमें प्लस तीन हुआ है। उसके बाद यहाँ ई पाँच है और यहाँ पर बी हो गया, यानी दो हो गया, तो इसमें जो है माइनस तीन हुआ है। तो इसमें जो है एक सीरीज चल रहा है कि पहला जो लेटर में प्लस तीन किया जा रहा है और फिर अगला लेटर में जो है माइनस तीन किया जा रहा है। तो उसी तरह हम भी जो है अगला जो वर्ड है उसमें कर देंगे यही रूल को अपनाते हुए तो एच ई ए पी है तो इसका क्या हो जाएगा? तो हम सबसे पहले प्लस तीन करेंगे, प्लस तीन करेंगे तो एच में प्लस तीन करेंगे तो आठ तीन ग्यारह, यानी के हो जाएगा। ग्यारह में के होता है। उसके बाद ई है तो ई में फिर माइनस तीन करेंगे हम, ई में माइनस तीन करेंगे तो यानी दो बचेगा, यानी बी होगा। फिर ए में, फिर ए में प्लस तीन करेंगे, फिर ए में प्लस तीन करेंगे तो चार होगा, यानी डी होगा। उसके बाद फिर अगला अगला पी है तो पी में फिर प्लस तीन किए तो अगला पी में फिर माइनस तीन होगा। तो इसको इस तरह से ही लेते हैं। अगला पी में जो है प्लस तीन किए तो यहाँ पर माइनस तीन होगा, तो पी माइनस तीन यानी पी जो है अंग्रेजी लेटर के सोलहवां स्थान पर है, तो माइनस तीन करेंगे तेरह, तो तेरह पर आता है यम, तो यम जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी इसका जो है सही उत्तर के बी डी एम हो जाएगा। इसका जो सही उत्तर है के बी डी एम, तो ऑप्शन ए जो है बिल्कुल मैच कर रहा है, ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस तरह से हमने दोस्तों बीपीएससी टीचर के टेस्ट सीरीज का जो है Reasoning का जो है दूसरा सेट हमने समाप्त कर दिया है। तो वीडियो, ये वीडियो आपको कैसा लगा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको जो है अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आप जो है हमारे चैनल से जुड़े जुड़े रहें और लगातार जो है पढ़ते रहें। जब का आप जब तक आपका परीक्षा समाप्त नहीं हो जाता, अंत अंत दिन तक जो है परीक्षा समाप्त समाप्त नहीं हो जाता, तब तक हम जो है बीपीएससी टीचर का जो है प्रैक्टिस सेट लेकर आता रहेंगे और उसका जो है सॉल्यूशन करता रहेंगे और आप आप लोग आप लोगों के साथ जो है अंतिम तक निभाएंगे और आप लोगों को इस बार सिलेक्शन दिलवा के छोड़ेंगे। ये मेरा प्रण है, ये मेरा प्रतिज्ञा है। तो आप जो आप लोग जो है आप घर में भी मेहनत कीजिए, खूब मन लगा कर पढ़िए और हमारे चैनल से जुड़कर खूब जो है प्रैक्टिस कीजिए और अपने तैयारी को और मजबूत कीजिए। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।